स्वागत है साथियों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नवपाषाणकालीन स्थल। पिछले क्लास की तरह हम लोग इस मैप पर पढ़ेंगे नवपाषाणकालीन स्थलों को। इसके पहले जो हमने पढ़ा था वो थे मध्य पाषाणकालीन स्थल। जो इनकी लिंक है उनको आपके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी भी जो वीडियोज़ हैं वो प्लेलिस्ट वाइज आप विजिट करें, वहाँ से आपको सारे ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। तो पिछले वीडियो की तरह ही हम लोग यहाँ पर सबसे पहले मैप पर उनको याद करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे उनके बारे में कि कौन से जो नवपाषाणकालीन स्थल हैं उनमें क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत आते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अगर आपको ये मैप क्लियर नहीं दिखता है तो क्योंकि मैं आपको पूरा मैप दिखा पाऊँ जिससे आपके माइंड में एक इमेज सेट हो, तो इसके लिए आप इसको जो पिक्सल है थोड़ा सा उसको बढ़ा के 480 पे देखें, आपको ईजिली वो दिख जाएगा। शुरू करते हैं नवपाषाणकालीन स्थल में मेहरगढ़। देखिए जो मेहरगढ़ है आपका, वो आपको सबसे पहले लोकेशन देख लेते हैं कौन कौन से कहाँ पे हैं। तो ये है आपका बलूचिस्तान प्रांत, पाकिस्तान में ये। तो यहाँ की खास बात क्या है, तो यहाँ पर प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। यदि बात करें कि कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य जो है तो मेहरगढ़ ही अभी तक रहा है। हालांकि थोड़ा अब यह विवाद का विषय इसलिए बन रहा है क्योंकि लहुरा देव जो मिला हुआ है वो उत्तर प्रदेश के संत कबीर ज़िले में है, यहाँ पर लहुरा देव। तो लहुरा देव में जो चावल के साक्ष्य मिले हैं, खोज की गई है, तो वो लगभग जाता है 8000 ईसा पूर्व का। तो ये माना जाता है कि जो प्राचीनतम जो हो सकता है वो यहाँ लहुरा देव में हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल जो बुक में अब दिया गया है तो वो है कि मेहरगढ़ में कृषि की प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर और क्या है, तो यहाँ पर जो प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रथम प्रमाण मिले हैं वो यहीं से मिले हैं। तो मेहरगढ़ एक नवपाषाणकालीन स्थल है। देखिए नवपाषाण काल की सबसे खास बात यह है कि पहिया और कृषि दो का आविष्कार नवपाषाण काल की देन है, सबसे प्रमुख then है। जो कुंभकारी देखें तो इसी काल में सबसे पहले दिखाई देती है, ठीक है। तो ऐसे कई प्रमुख बातें हैं जो नवपाषाण काल को इम्पोर्टेंट बनाती हैं, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा देखते हैं बुर्जहोम। बुर्जहोम कहाँ स्थित है, तो आप ये जानते हैं कि ये क्षेत्र कौन सा है, जम्मू और कश्मीर का। तो जम्मू कश्मीर में स्थित है बुर्जहोम। यहाँ की खास बात क्या है, तो देखिए सबसे प्राचीनतम अगर अवशेष देखा जाए तो कब्रों में पालतू जो कुत्ते होते थे उनको भी अपने मालिकों के शव के साथ दफनाया जाता था। इसके जो प्रमाण मिले हैं वो बुर्जहोम से ही मिले हैं।
तो इसलिए याद रखें कि नवपाषाणकालीन स्थल जो बुर्जहोम है, यहाँ से गर्तावास, मृदभांड, हड्डी के औजार मिले हैं। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो कब्र हैं उनमें पालतू कुत्ते भी अपने मालिक के शव के साथ मिलते हैं। तो बुर्जहोम गर्तावास का भी उदाहरण है और खास एक इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको ये बता भी दिया। उसी से लगा हुआ है गुफ कराल। गुफ कराल कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। गुफ कराल की खास बात क्या है? तो गुफ कराल की बात यह है कि जैसे कृषि पशुपालन के जो साक्ष्य मिले ही हैं, हड्डी व औजार के भी साक्ष्य मिले हैं यहाँ से। यहाँ से एक इंपॉर्टेंट चीज़ सिलबट्टा, मसाला पीसने या घरेलू उपकरण हड्डी से निर्मित। देखिए उस समय क्या अवेलेबल था इसके तो बहुत नहीं, लेकिन एक सिलबट्टे जैसी आकृति मिली है और हड्डी से निर्मित सुई भी यहाँ से प्राप्त हुई है। तो अभी हमने आपको ये भी बताया कि बुर्जहोम और गुफकराल जो है ये नवपाषाणकालीन स्थल हैं। यहाँ से गर्तावास, मृदभांड, हड्डी के औजार प्राप्त हुए हैं। तो जो हड्डी के औजार हैं उनमें देखा जाए तो हड्डी से निर्मित सुई यहाँ से मिलती है। जो ये फैक्ट मैं बोल रहा हूँ पिछले क्लास की तरह इसको मैं आगे आपको जो स्लाइड आती है उसमें भी डिस्कस कर दूंगा, जिससे कि आपको याद आ जाए। चौथा इंपॉर्टेंट है, अक्सर कर पूछा जाता है, कोलीडिहवा। देखिए नवपाषाण प्लस ताम्रपाषाण प्लस लौह युग के प्रमाण यहाँ से मिलते हैं। कोलीडिहवा बहुत इंपॉर्टेंट है। कोलीडिहवा इंपॉर्टेंट क्यों है? तो देखिए चावल का प्राचीनतम साक्ष्य यहाँ से मिलता है। चावल का प्राचीनतम साक्ष्य से तात्पर्य क्या है? क्योंकि मैंने अभी कहा एक और नाम आपको मिलेगा लहुरा देव। देखिए यहाँ पर एक नवीनतम खोज का एक यहाँ पर दिया है, इसको भी इसी समय पढ़ लेते हैं। नवीनतम खोज लिखी गई है, भारत में चावल की खेती का प्राचीन साक्ष्य उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में लहुरा देव में प्राप्त हुआ था। ये ईस्वी लिखा है वो बीसी होगा। इसकी खोज गोरखपुर विश्वविद्यालय द्वारा किया गया है। तो लहुरा देव भी है इम्पोर्टेंट। आप ये याद रखें कि लहुरा देव है कहाँ पर, तो कृषि के साक्ष्य मिले हैं प्राचीनतम, कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। कोलीडिहवा भी कृषि के साक्ष्य मिले हैं, कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये इलाहाबाद में बोलन नदी पर है, इलाहाबाद के दक्षिण में स्थित है। तो यहाँ लगभग साढ़े छः से सात हज़ार ईसा पूर्व धान की खेती के प्रमाण मिले हैं। तो अगर पूछा जाए कि चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो कोलीडिहवा से। धान के प्राचीनतम, वैसे धान का जो है हिस्सा वही मिला है, लेकिन कभी-कभी चावल भी पूछ लिया जाता है, तो उसको आप गलत नहीं माने। तो यहाँ पर ये जो विश्व का प्राचीनतम साक्ष्य है वो कोलीडिहवा मिलता है। तो आपने इस समय याद कर लिया कि कोलीडिहवा भी है और लहुरा देव भी है उत्तर प्रदेश में, संत कबीर नगर जिले में स्थित है, उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, आपको याद भी हो गया होगा। उत्तर प्रदेश से ही संबंधित दो और स्थल हैं, उनको देख लेते हैं। देखिए जो ये आपका इलाहाबाद आपने देखा, वहीं पर है एक चौपानी मांडो। तो इलाहाबाद में आपने दक्षिण में कोलीडिहवा देख लिया, यहीं पर एक चौपानी मांडो भी है। चौपानी मांडो से मधुमक्खी के छत्ते जैसी झोपड़ियाँ, ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण और हस्त निर्मित मृदभांड यहाँ से मिले। तो इम्पॉर्टेंट क्या है कि उत्तर प्रदेश में ये किस क्षेत्र से संबंधित है? चौपानी मांडो इलाहाबाद से स्थित है। ये चौपानी मांडो अभी आपको आगे अगली स्लाइड में इसका नाम मिल जाएगा, अभी सुनते रहिए, ये आपको भी आसानी से याद भी हो जाएगा। चिरान, एक और देख लेते हैं उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर है मगहरा। आपको मगहरा दिख रहा होगा ये। तो ये मगहरा जो है ये गंगा नदी के दक्षिण में विंध्य क्षेत्र का है। यहाँ से क्या है, गोलाकार झोपड़ियों के प्रमाण मिले हैं और यहाँ से धान के साथ साथ जौ की खेती के भी साक्ष्य मिलते हैं। तो कोली डिहवा हो गया, लहुरा देव हो गया, मगहरा हो गया, चौपानी मांडू, ये सभी आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। तो मिलान करने के लिए भी आता है स्टेट। आपने देखा यहाँ पर जम्मू कश्मीर में बुर्जहोम और गुप्तकराल, उत्तर प्रदेश में आपने चार देखा, दो के नाम प्रिंट है, दो के नाम आगे अभी आपको मिल जाएंगे। कोली डिहवा, लहुरा देव, मगहरा, चौपानी मांडू, ठीक है। इंपॉर्टेंट अब बिहार में देखते हैं। बिहार में एक नाम है चिरांद। चिरांद जो है तो ये एक तो बिहार का सारण जिले में स्थित है। यहाँ क्या है कि एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ प्रचुर मात्रा में हड्डी के उपकरण मिले, जो प्रायः हिरण की सींगों से निर्मित है। तो एक तो इम्पॉर्टेंट बात यह हो जाती है कि हड्डी के उपकरण है, दूसरी इम्पॉर्टेंट बात यह हो जाती है कि यहाँ से जो हिरण के सींग के उपकरण हैं वो मिलते हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है चिरांद से। चिरांद कहाँ स्थित है? बिहार में स्थित है। इसके अलावा भी पटना भी एक अपने आप में नवपाषाणिक स्थल है जो बिहार में स्थित है। तो यहाँ से कुछ बातें अक्सर कर पूछी जाती हैं। एक इम्पॉर्टेंट स्थल है दाबोजली हेडिंग। कहीं कहीं हेडिंग लिखा है, कहीं कहीं हार्डिंग लिखा है। ये दाबोजली हेडिंग क्या है? तो ये असम में एक नवपाषाणिक स्थल है। यहाँ से भी कृषि और पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं, तो इनसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। असम का ही एक है सारू तारू, सारू तारू माडोला मागडोला। तो सारू तारू जो है वो भी कहाँ का है? असम का है। ये भी नवपाषाणिक स्थल है। यहाँ से मृदभांड, आदिम कुल्हाड़ियाँ वगैरह यहाँ से मिली हैं। तो सारू तारू, दावोजली हेडिंग, ये सब आपको थोड़े से ध्यान रखने हैं कि आपके पूर्वोत्तर के हैं, इंपॉर्टेंट हैं, बहुत पूछे गए हैं एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन। कहीं कहीं आपको मिलेगा, आप दक्षिण में थोड़ा देखते हैं, एक कहीं मिलेगा संगन कल्ली या संगन हल्ली भी मिलता है नाम, कहीं कहीं संगन कल्लू मिलता है। तो थोड़ा संगन से लगा के याद रखेंगे तो याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पर संगल सुगल कत्तू लिख दिया है, लेकिन ये संगन हल्ली जो है नाम अक्सर कर मिलता है। ये कर्नाटक में स्थित है, बेल्लारी जिले में स्थित है। यहाँ से मवेशी बाड़ों के स्थल, राख के टीले प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट है पिकली हल। तो संगन कल्ली और पिकली हल ये भी यहीं पर, ये पिकली हल आपके बगल में ही है। संगन कल्ली और पिकली हल ये दोनों कहाँ पर स्थित हैं? कर्नाटक के हैं। यहाँ से इम्पॉर्टेंट बात यह है कि राख के ढेर प्राप्त हुए हैं। ये सभी जो है जो पशुपालन के भी साक्ष्य यहाँ से मिलते हैं, नवपाषाणकालीन स्थल हैं। इसके अलावा नाम तो आप कई यहाँ पे देख रहे हैं।
मस्की, सगाना, टेक्स, टेकसल, पिकलीहल, हेलूर, ब्रह्मगिरी, खरहीपुर, हेम्बर्ग, पारामपल्ली, पालादोई। तो नाम तो मई मैप पर कई हैं, जिनको आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके पढ़ भी सकते हैं। बाकी और नाम मिलाने के लिए भी आ सकता है तो उनका थोड़ा सा ध्यान रखें। नेवासा जो है जैसे महाराष्ट्र क्षेत्र में है, नागपुर, कुचाई, दो दोरूद, इनका थोड़ा सा लोकेशन <coughs> ऐसे याद रखें कि भारत के पूर्व में है, पश्चिम में है, मध्य में है, दक्षिण में है। तो थोड़ा इस मैप को आप देखें और इसका पिक्सल बढ़ा के एक स्क्रीनशॉट ले लें। मैंने थोड़ा इसको जूम कर दिया है जिससे आपका पूरा एक में ही आ जाए। तो थोड़ा सा आप विजिबिलिटी को एक्सपेंड करके 480 या इसके ऊपर इसको आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आइए देख लेते हैं इससे संबंधित जो हमने आपको बोला है वो भी आपको इसका स्क्रीनशॉट यहीं पर अवेलेबल हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो बातें हमने आपको पढ़ी हैं वही बातें यहाँ पर बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में लिखी गई हैं, जिनको आपको पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं फटाफट रिवाइज़ कर देता हूँ। अब आप देखिएगा आपको उनको राज्य को पहचानने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेहरगढ़ कहाँ है तो यहाँ लिखा भी है, आपका दिमाग सबसे पहले पहुँच गया होगा कि वो कहाँ पर मैंने देखा था। तो नवपाषाण काल में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है यहाँ पर। बुर्जहोम देखिए कहाँ पर है, कश्मीर। तो कश्मीर से संबंधित मैंने आपको जो बातें बताई हैं वो यहाँ पर दिया है। कब्रों में पालतू पशु मालिकों के शव के साथ दफनाए जाते थे। इसके अलावा कश्मीर में ही हमने आपको गुफकराल बताया। तो गुफकराल में सिलबट्टा, साथ ही कृषि पशुपालन के साक्ष्य, हड्डी से निर्मित सुई ये प्राप्त होते हैं। <coughs> सॉरी, कोलीडीहवा, कोलीडीहवा जो है वो इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश, मगहरा ये भी आपके उत्तर प्रदेश से है। यहाँ जौ की खेती के प्रमाण मिलते हैं। कोलीडीहवा इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा है नवपाषाणकालीन स्थल में, क्योंकि यहाँ से धान के जो प्राचीनतम साक्ष्य दुनिया में है वो मिलते हैं। हालांकि लहुरा देव से भी मिलते हैं। चौपानी मांडू भी उत्तर प्रदेश का एक स्थल है जहाँ पर मधुमक्खी की छत्ते जैसी झोपड़ियाँ, ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण, हस्तनिर्मित भांड मिलते हैं। चिरान, तो चिरान देखिए यहाँ से प्रचुर मात्रा में हड्डी के उपकरण मिले हैं, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये <coughs> हिरण के सींगों से निर्मित है। तो इम्पोर्टेंट क्या है कि हिरण के सींगों से निर्मित है। जो पूर्वोत्तर है वहाँ से है दावजली हेडिंग और सारू तारू। तो दावजली हेडिंग और सारू तारू ये कहाँ की हैं? तो ये असम से संबंधित है, इनको मिलान के लिए पूछा जा सकता है। और कर्नाटक से दो हैं, संगनकल्ली और पिकली हल, इनका भी मिलान के लिए पूछा जा सकता है। यहाँ से राख के टीले प्राप्त हुए हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ताम्रपाषाणिक स्थल के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।